शहर को चोट पे रखती है गजर में कोई चीज़। शहर को चोट पे रखती है गजर में कोई चीज़। बिल्लियाँ ढूंढती रहती हैं खंडर में कोई चीज़। कभी बैठक से रसोई, कभी दालान से छत। कभी बैठक से रसोई, कभी दालान से छत। बावली सी फिरती है तुझ बिन मेरे घर में कोई चीज़। ज़िंदगी आग पे लेटी हुई परछाई है क्या? ज़िंदगी आग पे लेटी हुई परछाई है क्या? बस धुआँ देती है हर वक्त जिगर में कोई चीज़। हशर तक जीती रहेंगी मेरी गज़लें तफजील। हशर तक जीती रहेंगी मेरी गज़लें तफजील। ऑक्सीजन सी लबा लब है हुनर सी कोई चीज़। ऑक्सीजन सी लबा लब है हुनर में कोई चीज़। अस्सलामुअलैकुम अज़ीज़ तुलबा और तालबात, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम ऑक्सीजन के कंपाउंड्स लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं, that is known as oxides. Oxides क्या होते हैं, इनकी क्या क्लासिफिकेशन है और इनका क्या प्रेडिक्ट trend है, आज हम इस टॉपिक को हर लिहाज से कवर करेंगे। अगर आपने अभी तक हमारा लेक्चर, हमारा जो चैनल है वो सब्सक्राइब सब्सक्राइब नहीं किया, वो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दें और बेल आइकन को भी दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहें। ठीक है जी। एंट्री टेस्ट वाले तुलबा हमारे लेक्चर्स को तवज्जो से सुना करें क्योंकि इसमें हम हर तरह से कंसेप्ट को क्लियर करने की कोशिश करते हैं। जी, what is the oxides? हम कहते हैं जी oxide is the compound of oxygen with an other elements. जब ऑक्सीजन दूसरे कंपाउंड्स के साथ अपने कम, दूसरे एलिमेंट्स के साथ अपने कंपाउंड बनाता है तो हम उसे ऑक्साइड का नाम देते हैं। वैसे ये थोड़ी सी अधूरी डेफिनेशन है। ऑक्साइड तब हम लफ्ज़ इस्तेमाल करेंगे जब ऑक्सीजन की ऑक्सीडेशन स्टेट जो है वो माइनस टू होती है, तो वो भी ऑक्सीजन के कंपाउंड हैं। तो ऑक्सीजन के कंपाउंड तो वो भी हैं जहां पे ऑक्सीजन की ऑक्सीडेशन स्टेट माइनस हाफ होती है, लेकिन वहां हम लफ्ज़ पर ऑक्साइड इस्तेमाल करते हैं। ठीक है जी, और माइन सुपर ऑक्साइड इस्तेमाल करते हैं, जहां माइनस वन होती है वहां पर ऑक्साइड इस्तेमाल कर लेते हैं। तो इसका मतलब है Oxides स्पेशली उन ऑक्सीजन के कंपाउंड्स के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाएगा जहां पे ऑक्सीजन की ऑक्सीडेशन स्टेट जो है वो माइनस टू होगी। ठीक है जी। Oxides की क्लासिफिकेशन बहुत सी बुनियादों पे की जा सकती हैं, लेकिन हम सिर्फ एक बुनियाद पे आज फोकस करेंगे on the basis of their acidic and basic character. Basically oxides को फोर मेन ग्रुप के अंदर डिवाइड किया गया है, acidic oxides, basic oxides, amphoteric oxides and neutral oxides. आपकी पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड्स की किताबों के अंदर तीन क्लासिफिकेशंस हैं, एसिडिक, बेसिक एंड एम्फोटेरिक। लेकिन याद रखिएगा इसकी चार क्लासिफिकेशन होती हैं, acidic, basic, amphoteric and neutral oxides. ठीक है जी, हमने सब की एग्जाम्पल्स भी कोट कर दी हैं। एसिडिक ऑक्साइड्स कौन से होंगे उनकी चंद एग्जाम्पल्स हमने दे दी हैं, लेड ऑक्साइड्स, क्रोमियम और trioxides, carbon dioxide, sulphur dioxide, sulphur trioxides, silicon dioxides, phosphorus penta oxides, ये एसिडिक ऑक्साइड्स की एग्जांपल्स हैं। बेसिक ऑक्साइड्स में sodium oxide, magnesium oxide, copper oxide, calcium oxide, pen, potassium oxides, amphoteric में जिंक ऑक्साइड, एल्यूमिनियम ऑक्साइड्स और इसके अलावा और भी एग्जांपल्स हैं, बेरिलियम ऑक्साइड्स भी इसमें आ जाता है। और न्यूट्रल में वाटर है, कार्बन मोनोऑक्साइड्स है, नाइट्रोजन ऑक्साइड्स हैं। ये चंद एग्जांपल्स हैं विद रिस्पेक्ट टू क्लासिफिकेशन के हवाले से। अब उनके को फार्मूलाज लिखने का क्या तरीका है, मैंने वो टेबल आपके सामने पेश किया है जिसमें आप आ, नाम तो आपको आते ही होते हैं, लेकिन उनके फार्मूलाज कैसे डिज़ाइन करने हैं। जैसे कि अल्कली मेटल्स हैं, lithium oxide, sodium oxide, potassium oxide, rubidium oxide, caesium oxide, यानी कि हमने जब ऑक्सीडेशन स्टेट इसमें देख देखनी है तो ऑक्सीजन डेफिनेटली माइनस टू है और लिथियम जो है प्लस टू है, तो एक लिथियम पे प्लस वन चार्ज आता है क्योंकि अल्कली मेटल अपनी oxidation state plus one show करती हैं, तो इस वजह से यहाँ पे L I O two, N A two O, K two O, इस तरह इनके फार्मूले डिज़ाइन किए जाएंगे। और दूसरा अल्कलाइन अर्थ मेटल में beryllium oxide, magnesium oxide, calcium oxide और स्ट्रांशियम ऑक्साइड्स हैं। इसके अलावा और भी ऑक्साइड्स आपके सामने यहाँ टेबल में लिखे हुए हैं, लेकिन यहाँ पे जो कलर मेंशन किए हुए हैं आप देख रहे हैं कि जो यहाँ पे पर्पल कलर नज़र आ रहा है, इस शेड के अंदर जितने भी ऑक्साइड हैं ये सारे बेसिक ऑक्साइड्स हैं, और जो रेड कलर के शेड्स हैं ये प्योर जो हैं ये एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स हैं, प्योर। इसके अलावा क्लासिफिकेशन के अंदर एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स और भी हैं, लेकिन वो हम उन्हें बिल्कुल प्योर ऑक्साइड्स नहीं, प्योर एम्फोटेरिक नहीं कहते। अच्छा जी, एसिडिक ऑक्साइड्स, इसके अलावा आपको ये जो लाइट ग्रीन कलर के शेड्स के अंदर ऑक्साइड नज़र आ रहे हैं पी ब्लॉक के, ये सारे के सारे एसिडिक ऑक्साइड्स हैं। ठीक है जी, ये एक जनरल क्लासिफिकेशन, एक आपकी बुक के अंदर क्लासिफिकेशन के हवाले से बात की गई है। फर्स्ट ए और सेकंड ए के तमाम जो अल्कली मेटल्स हैं वो बेसिक ऑक्साइड्स बनाते हैं सिवाय बेरिलियम के। इस तरह second A, second B transition एलिमेंट्स के अंदर भी जो कैडमियम है, मरकरी है, थैलियम है, ये सारे पी ब्लॉक में थैलियम है, ये सारे बेसिक ऑक्साइड्स बनाते हैं। और इसके अलावा beryllium, zinc, aluminium, gallium, indium, germanium, tin, lead, arsenic, stibnum, bismuth, ये एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स बनाते हैं। और इसके अलावा जो हैं थर्ड ए का फर्स्ट मेंबर्स, फोर ए के first two members, five A के first two members, six A के तमाम मेंबर्स और सेवन ए के तमाम मेंबर्स जो हैं ये एसिडिक ऑक्साइड्स बनाते हैं। ठीक है जी, इसका मतलब periodic trend अगर हम पीरियड में डिस्कस करें तो लेफ्ट टू राइट मूव करते हुए बेसिक करेक्टर ऑक्साइड्स का कम होता है और एसिडिक ज़्यादा होना शुरू हो जाता है। ठीक होगी बात। अब इसको थोड़ा सा और डिटेल के साथ बात करें तो इसमें छः क्लासेस बनती हैं, छः क्लासेस ऑक्साइड्स की नेचर के हवाले से। फॉर्म नो ऑक्साइड्स, आपको पर्पल कलर की बाउंड्री में जो नज़र आ रहे हैं ये सारे के सारे बच्चे नोबल गैसेस हैं। नोबल गैसेस जो हैं कहते हैं ये ऑक्साइड्स बनाती ही नहीं हैं। ठीक होगी बात। दूसरा है फॉर्म बेसिक ऑक्साइड्स, ठीक है, ये वाला जो आपको बिल्कुल ब्लैंक शेड नज़र आ रहे हैं, इनके अंदर जितने भी एलिमेंट्स हैं जैसे अल्कली मेटल्स हैं, अल्कलाइन अर्थ मेटल्स हैं और ट्रांजिशन मेटल्स हैं, ये सारे बेसिक ऑक्साइड्स बनाएंगे। और ये वाला शेड जो है जो आपको नज़र आ रहा है, beryllium, zirconium, zinc, aluminium, germanium, tin, lead, arsenic, stibnum, ये सारे एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स बनाते हैं। ये आगे जाके बताएंगे एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स किसे कहते हैं। और दूसरा जो है ये वाला शेड जो नज़र आपको आ रहा है, बिल्कुल इसमें हाइड्रोजन के अंदर ये शेड नज़र आएगा आपको, इसका मतलब ये न्यूट्रल ऑक्साइड बनाते हैं जी, जैसे वाटर है न्यूट्रल ऑक्साइड्स हैं। ठीक है जी। और इसके अलावा जो शेड जो नज़र आ रहा है आपको बिल्कुल लाइट ब्लू कलर का शेड जो, जो है ये boron, silicon, phosphorus, oxygen, fluorine, chlorine, bromine, iodine, astatine, oxygen, sulphur, selenium, tellurium, polonium और फास्फोरस, और इसमें सारे जो आपको नज़र आ रहे हैं एलिमेंट्स ये सारे के सारे एसिडिक ऑक्साइड्स बनाएंगे। और जो है ये दो एलिमेंट्स कार्बन और नाइट्रोजन जिनके बारे में लिखा form both acidic and neutral oxide, ये एसिडिक भी बना सकते हैं और न्यूट्रल भी बना सकते हैं। वो कैसे भला, जैसे हम एग्जांपल देते हैं कार्बन डाइऑक्साइड, इसका एक ऑक्साइड है वो तो एसिडिक है, लेकिन इसी का एक ऑक्साइड है कार्बन मोनोऑक्साइड, वो तो न्यूट्रल है। इसी तरह एन ओ नाइट्रिक ऑक्साइड वो तो न्यूट्रल है। इसी तरह एन टू ओ फाइव वो तो एसिडिक है। ठीक है जी, इस वजह से हमने इसको छः क्लासेस और मज़ीद बना दी इनकी एलिमेंट्स के ऑक्साइड्स की। अच्छा जी, अब हम थोड़ी थोड़ी डिटेल के साथ डिस्कस करेंगे जो उनको एसिडिक ऑक्साइड है उन्हें क्यों कहते हैं, जो बेसिक ऑक्साइड है उन्हें क्यों कहते हैं। ठीक है जी, पिछली वाली बात क्लियर हो गई ना? ठीक है, चन्न मखना जे नहीं क्लियर हुई तो फिर लेक्चर सुन लेना मेरा तू। अच्छा जी, एसिडिक ऑक्साइड्स क्या होते हैं? Oxides ऑफ नॉन मेटल जो होते हैं, मोस्टली जितने भी नॉन मेटल के ऑक्साइड्स हैं वो एसिडिक ही होते हैं। और एसिडिक ऑक्साइड जो हैं मोस्टली कहते हैं जी रूम टेम्परेचर पे गैसियस स्टेट में एग्जिस्ट करते हैं। ठीक होगी बात, उनकी फिजिकल स्टेट भी बताई जा रही है आपको यहाँ पे। एसिडिक ऑक्साइड क्यों कहते हैं इनको? एसिडिक ऑक्साइड इस वजह से कहते हैं क्योंकि जब इनको वाटर के साथ ट्रीट किया जाए तो वो एसिड प्रोड्यूस करते हैं। समझ में आ गई बात कि हमने एसिडिक ऑक्साइड्स क्यों कहा कि ऐसे नॉन मेटल के ऑक्साइड्स को जब वाटर के साथ ट्रीट किया जाता है तो वो एसिड प्रोड्यूस करते हैं। जब सल्फर ट्राइऑक्साइड वाटर के साथ ट्रीट करेंगे तो सल्फ्यूरिक एसिड। इसी तरह नाइट्रिक ऑक्साइड, नाइट्र, नाइट्रोजन का ऑक्साइड है एक NO2, और उनको वाटर के साथ ट्रीट करेंगे तो नाइट्रिक एसिड बना देगा। इसी तरह कार्बन डाइऑक्साइड है, वाटर के साथ ट्रीट करेंगे तो कार्बोनिक एसिड बना देगा। ठीक है जी, एक खासियत इनकी ये है कि वाटर के साथ जो है ये एसिड प्रोड्यूस करते हैं। दूसरी खासियत ये है कि जब इनको अल्कलीज के साथ ट्रीट किया जाए तो साल्ट और वाटर भी प्रोड्यूस करते हैं। जैसे कार्बन डाइऑक्साइड जो है एसिडिक ऑक्साइड है, सोडियम हाइड्रोक्साइड जो है अल्कली है, यानी बेस है, स्ट्रॉन्ग बेस है, इसके साथ रिएक्शन करवाएंगे तो सोडियम कार्बोनेट साल्ट बना और साथ में वाटर प्रोड्यूस कर किया, क्योंकि एसिड की खसूसियत है जब बेस से मिलता है तो साल्ट बनाता है और साथ में वाटर रिलीज करता है। ठीक हो गई जनाबे वाला, समझ आ गई। अच्छा जी, example of acidic oxides, sulphur trioxide, sulphur dioxide, carbon dioxide, phosphorus pentaoxides, ये सारे के सारे जो हैं एसिडिक ऑक्साइड हैं। बिल्कुल साथ सामने उनके जो है वो एसिड भी बताए हुए हैं जो जब वाटर के साथ में ट्रीट किया जाएगा। सल्फर ट्राइऑक्साइड से sulphuric acid, sulphur dioxide sulphurous acid, carbon dioxide जिसको वाटर से ट्रीट किया जाए कार्बोनिक एसिड, फास्फोरस पेंटाऑक्साइड, अगर इसकी रेशो निकालें हम तो ये पेंटॉक्साइड बनता है, तो फास्फोरिक एसिड बनता है। ठीक होगी बात जी। अच्छा ये एंट्री टेस्ट वाले बच्चों को ज़रा क्लियर कंसेप्ट होने चाहिए, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन जो हैं कि ऑक्साइड्स की नेचर के हवाले से एमसीक्यूज़ भी आ सकते हैं और आपको बाकी बच्चों को बोर्ड के लिहाज से भी क्वेश्चंस आने चाहिए। इस सिर्फ आप सिर्फ एलिमेंट्स की आपको पहचान हो कि ये एलिमेंट मेटल है कि नॉन मेटल है, तो फिर आप आसानी से पहचान सकते हैं। सल्फर नॉन मेटल है, कार्बन नॉन मेटल है, फास्फोरस नॉन मेटल है, तो इनके ऑक्साइड जो हैं एसिडिक हैं। ठीक होगी जी। बेसिक ऑक्साइड्स की बात करेंगे, कहते हैं जी मेटल जो है वो बेसिक ऑक्साइड्स बनाती हैं और बेसिक ऑक्साइड जो है रूम टेम्परेचर पे सॉलिड होते हैं, इनकी फिजिकल स्टेट भी बता दी। कहते हैं जी mostly most of basic oxide जो हैं वो वाटर में हल नहीं होते, जैसे कैल्शियम ऑक्साइड है, क्विक लाइम भी से कहा जाता है, वाटर में आसानी से हल नहीं होता बल्कि सस्पेंशन से बनाता है उसके साथ। अच्छा जी, बेसिक ऑक्साइड्स की एग्जाम्पल में मैग्नीशियम ऑक्साइड, यानी अल्कली मेटल्स के सारे ऑक्साइड जो हैं, lithium oxide, sodium oxide, potassium oxide, rubidium oxide, caesium oxide, और इसी तरह alkaline earth metal, magnesium oxide, calcium oxide और कुछ अल्कलाइन और अल्कली के अलावा ट्रांजिशन मेटल्स भी हैं जो कि बेसिक ऑक्साइड बनाती हैं, जैसे कॉपर ऑक्साइड है। ठीक है जी। अब इन्हें क्यों कहा जाता है ये बेसिक ऑक्साइड्स हैं? क्योंकि जब इनको वाटर के साथ ट्रीट किया जाएगा तो ये बेस पैदा करती हैं। अल्कली मेटल्स जैसे पोटेशियम ऑक्साइड है, वाटर के साथ ट्रीट करेंगे तो के ओ एच पोटेशियम हाइड्रोक्साइड बनाएंगे। पोटेशियम हाइड्रोक्साइड बहुत स्ट्रॉन्ग बेस है। इसी तरह सोडियम हाइड्रो सोडियम ऑक्साइड है, वाटर के साथ ट्रीट करवाएंगे सोडियम हाइड्रोक्साइड बनेगा। कैल्शियम ऑक्साइड को वाटर के साथ ट्रीट करवाएंगे कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनेगा। मैग्नीशियम ऑक्साइड को हॉट वाटर के साथ ट्रीट करवाएंगे तो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड बनेगा। ठीक है जी, ऑक्सीजन को यहाँ पे आपने ब्रैकेट के अंदर कर लेना है। ठीक, अच्छा जी, उम्मीद है आपको ये बात अच्छी तरह समझ आ गई होगी। ठीक है जी, अच्छा जी, अब अगली बात, अब एसिडिक ऑक्साइड्स और बेसिक ऑक्साइड भी आपस में रिएक्शन करते हैं। यानी एक आप एसिडिक ऑक्साइड ले लें, एक बेसिक ऑक्साइड ले लें। एक बात तो हमने कवर कर दी कि एसिडिक ऑक्साइड को वाटर में डालें तो एसिड पर प्रोड्यूस करते हैं, बेसिक ऑक्साइड को वाटर में डालें तो बेस प्रोड्यूस करते हैं। अगर एसिडिक ऑक्साइड को बेस के साथ ट्रीट करवाएं तो साल्ट और वाटर बनाते हैं। इसी तरह बेसिक ऑक्साइड को एसिड के साथ ट्रीट करवाएं तो वो भी साल्ट और वाटर प्रोड्यूस करेंगे। इस तरह अगर आप दोनों ऑक्साइड का आपस में रिएक्शन करवाएं, यानी कि एक ऑक्साइड एसिडिक ऑक्साइड ले लें और दूसरा बेसिक ऑक्साइड ले लें, तो फिर दोनों रिएक्शन करके साल्ट बनाएंगे। जैसे सल्फर ट्राईऑक्साइड है, सोडियम ऑक्साइड है, सोड, सोडियम ऑक्साइड है, तो दोनों रिएक्शन करके सोडियम सल्फेट बनाएंगे। ठीक है जी, चंद मखना, उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी। अच्छा जी, दूसरी बात करेंगे एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स की। Oxides ऑफ मेटल, मेटल जो है वो बेसिक ऑक्साइड्स भी बनाते हैं, मेटल जो है एम्फोटेरिक ऑक्साइड्स भी बनाते हैं। और एम्फोटेरिक किसे कहते हैं? एम्फोटेरिक ऑक्साइड उन ऑक्साइड्स को कहा जाता है जो एसिडिक नेचर भी रखते हैं और बेसिक नेचर भी रखते हैं। अगर वो एसिड के साथ ट्रीट करवाएं तो बेस के तौर पे काम करना शुरू कर देंगे, अगर बेस के साथ ट्रीट करवाएं तो वो एसिड के साथ ट्रीट करना शुरू कर देंगी। ठीक है, जिसमें हमने एग्जांपल दी थी आपको एल्यूमिनियम के ऑक्साइड, जिंक के ऑक्साइड, बेरिलियम के ऑक्साइड्स। ठीक है जी, मोस्ट कॉमनली जिनके बारे में क्वेश्चन भी आते हैं पेपर में, ये एम्फोटेरिक ऑक्साइड हैं। जिंक ऑक्साइड को एच सी एल के साथ रिएक्शन करवाएंगे तो जिंक क्लोराइड और वाटर। ठीक है जी, तो जिंक ऑक्साइड को एन ए ओ एच के साथ रिएक्शन करवा रहे हैं तो तब भी जिंक, सोडियम जिंकेट और वाटर, यानी कि जिंक ऑक्साइड यहाँ एम्फोटेरिक है, यानी एच सी एल तो एसिड है, तो जिंक ऑक्साइड यहाँ पे बेस बन गया, एसिड और बेस के रिएक्शन से साल्ट और वाटर। फिर अगर बेस के साथ करवाएं तो जिंक ऑक्साइड यहाँ पे एसिड बन गया, तो फिर भी एसिड और बेस के साथ रिएक्शन करके साल्ट और वाटर प्रोड्यूस हो रहा है। सिमिलरली एल्यूमिनियम ऑक्साइड का रिएक्शन अगर एसिड के साथ करवा करवाएं तब भी साल्ट और वाटर प्रोड्यूस हो रहा है। अगर एल्यूमिनियम ऑक्साइड का रिएक्शन बेस के साथ करवाएं तो तब भी साल्ट और वाटर प्रोड्यूस हो रहा है। तो इसका मतलब एम्फोटेरिक ऑक्साइड एसिड के साथ भी रिएक्शन कर सकते हैं और बेस के साथ भी रिएक्शन कर सकते हैं। अच्छा जी, तीन कैटेगरीज आपको समझ आ गई होंगी। अब चौथी कैटेगरीज की तरफ हम जंप कर रहे हैं, न्यूट्रल ऑक्साइड्स। न्यूट्रल ऑक्साइड्स किन्हें कहते हैं? जो ना ही एसिडिक प्रॉपर्टीज़ रखती हैं ना ही बेसिक प्रॉपर्टीज़ रखती हैं, और वाटर में भी कहते हैं सोलुबल नहीं होती। वो कौन से ऑक्साइड्स हैं जो न्यूट्रल हैं, ठीक है। वाटर है, कार्बन मोनोऑक्साइड्स है और नाइट्रिक ऑक्साइड्स है, इनको हम जो कहते हैं, अ, ये न्यूट्रल ऑक्साइड्स हैं। वो क्यों है? अच्छा जी, अब वाटर के बारे में तो कई बच-, बच्चे यहाँ कंफ्यूज हो जाएंगे, तो ये तो एम्फोटेरिक है जी, हमने इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में पढ़ा था, कहीं पे, अ, मैट्रिक में हमने पढ़ा था। तो बच्चे यहाँ पे जो ऑक्साइड्स, अ, को जज करने का मयार है, वाटर के अंदर डाला जाए तो वो बेस पैदा करें या एसिड पैदा। वाटर को अगर वाटर में प्रोड्यू-, डालेंगे तो क्या प्रोड्यूस होगा? कुछ भी नहीं। कार्बन मोनोऑक्साइड को वाटर में डालेंगे तो नहीं प्रोड्यूस होगा, ना एसिड पैदा होगा ना बेस पैदा होगा। नाइट्रिक ऑक्साइड को वाटर में डालेंगे तो ना ही एसिड पैदा होगा ना बेस पैदा होगा। तो इस बुनियाद पे इनको न्यूट्रल ऑक्साइड कहते हैं। ठीक होगी बात। अच्छा जी, periodic trend की बात करेंगे तो periodic trend के अंदर अगर आप, अ, हम चले जाएं, लेफ्ट टू राइट मूव करें, लेफ्ट टू राइट मूव करें तो क्या होता है, अ, जो एसिडिक, अ, करेक्टर है ऑक्साइड्स का वो कम होता चला जाता है, फिर एम्फोटेरिक, फिर इसके बाद जो है वो बेसिक करेक्टर इंक्रीज हो जाता है सेवन ए ग्रुप तक। एट ए वाले तो बनाते ही नहीं हैं, ठीक है जी। अच्छा जी, अ, उनकी, अ, बेसिक और एसिडिक ऑक्साइड नहीं बनाते वो। फिर इसके बाद अगर टॉप टू बॉटम आते हैं तो फिर वो क्या कहता है जी, फिर अगर एसिडिक ऑक्साइड्स हैं तो फिर उनकी, अ, एसिडिक स्ट्रेंथ में इजाफा हो जाएगा, अगर बेसिक ऑक्साइड्स हैं तो बेसिक स्ट्रेंथ में कहते हैं इजाफा हो जाएगा। जैसे कि हम कहते हैं जी lithium oxide, sodium oxide, potassium oxide, rubidium और सीजियम ऑक्साइड्स। तो इसका मतलब जब टॉप टू बॉटम आते हैं तो इनका, इनका बेसिक करेक्टर इन्हांस होता चला जाता है, क्योंकि वाटर के साथ इनके ऑक्साइड्स का रिएक्शन इंक्रीज हो जाता है। ठीक होगी बात। इसका मतलब कैल्शियम, अ, जो पोटाशियम ऑक्साइड्स है ये ज़्यादा बेसिक होगा as compare to sodium oxides के, सोडियम ऑक्साइड ज़्यादा बेसिक होगा as compare to lithium oxides के, ठीक है जी। और नॉन मेटल्स के अंदर अगर बात करें, जितना नॉन मेटेलिक करेक्टर ज़्यादा होगा उसका, अ, एसिडिक करेक्टर उस ऑक्साइड्स का ज़्यादा होगा। इसका मतलब एसिडिक ऑक्साइड्स, अ, जो करेक्टर्स हैं वो टॉप टू बॉटम जो हैं वो डिक्रीज़ करना शुरू कर देंगे, ठीक है जी। ऊपर वाले बिल्कुल एसिडिक ऑक्साइड बनाएंगे, फिर जो है वो एम्फोटेरिक, और फिर जो बॉटम पे हैं, कई तो बॉटम तक ही एम्फोटेरिक होते हैं, कहीं फिर, अ, इसके बाद वो बेसिक ऑक्साइड्स भी बना सकते हैं। जैसे बिस्मथ के, के अंदर कन्फ्यूजन्स है कि ये कई, अ, कई जगह पे ये लिखा हुआ है कि ये बेसिक ऑक्साइड है, कहीं जगह पे लिखा हुआ है ये एम्फोटेरिक भी है, ठीक है। आपकी बुक में भी इसको एम्फोटेरिक ही लिखा हुआ है। ठीक होगी बात। उम्मीद है आपको आज का हमारा लेक्चर ज़रूर पसंद आया हुआ आया होगा। तो इस वजह से इसमें सारे के सारे जो कलर भी दिए हुए हैं, बेसिक ऑक्साइड्स के शेड अलग से दिए हुए हैं, एम्फोटेरिक ऑक्साइड के शेड अलग से दिए हुए हैं, एसिडिक के अलग से दिए हुए हैं और न्यूट्रल के अलग से दिए हुए हैं। न्यूट्रल के पहले भी हम बता चुके हैं, कार्बन और नाइट्रोजन जो है इनके कुछ ऑक्साइड्स तो जो होते हैं वो एसिडिक होते हैं, लेकिन कुछ ऑक्साइड जो होते हैं वो न्यूट्रल भी होते हैं, ठीक है जी। इसी तरह जो है जो है कुछ एलिमेंट जो हैं वो बनाते ही नहीं है ऑक्साइड, ठीक है जी। जैसे कि हेलो सॉरी एटीन ग्रुप वाले एलिमेंट्स हैं जिनको हम नोबल गैसेस कहते हैं, ठीक। ये सारे periodic table के अंदर ओवरऑल ट्रेंड जो इंटरमीडिएट क्लासेस के लिए ज़रूरी है वो हमने आपको समझा दिया है। उम्मीद है आपको आज का हमारा लेक्चर पसंद आया होगा। कल को हम एक नए लेक्चर के साथ that is the hydrides हम लेकर हाज़िर होंगे इंशाअल्लाह अज़ीज़। कल तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। अल्लाह आप लोगों का निगहबान हो। अल्लाह हाफिज़।